हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल learn technical में। फिर से दोस्तों नई रिक्रूटमेंट की इंफॉर्मेशन लेके आया हूँ। IOCL यानी कि इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन लिमिटेड की तरफ से एक और रिक्रूटमेंट निकाला गया है नॉन टेक्निकल अप्रेंटिस की पोस्ट के लिए। पहले वेस्टर्न रीजन के लिए था, अभी नॉर्दर्न रीजन के लिए है, यानी कि अगर आप नॉर्थ इंडिया से आते हैं तो आप इसमें आवेदन कर सकते हैं। जैसे नॉर्थ ईस्ट की तरफ से आएगा या जो है वो दूसरे रीजन की तरफ से आएगा, मैं आपको पूरी जानकारी जो है वो दे दूंगा और नेक्स्ट वीडियो में आपको उसकी जानकारी भी मिल जाएगी अगर उनकी तरफ से Notification कोई जारी करा जाता है तो। फिलहाल बात करेंगे ये रिक्रूटमेंट जो कि आ रही है नॉर्दर्न रीजन की तरफ से, IOCL की तरफ से, जिसमें कि आप जो हैं अगर नॉर्थ इंडिया से आते हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल में हम लोग इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में बात करेंगे। थंबनेल देख के आपको पता चल गया होगा, डाटा एंट्री ऑपरेटर, इसके अलावा जो है वो अकाउंटेंट की रिक्रूटमेंट है, टेक्नीशियन वाले एलिजिबल हैं, आईटीआई वाले एलिजिबल हैं, आईटीआई डिप्लोमा, ये सभी लोग अप्लाई कर सकते हैं। डिटेल में हम लोग हर एक चीज़ के बारे में बात करेंगे, तो शुरू से लेकर लास्ट तक इस वीडियो को ध्यान से देखिए, कंप्लीट देखिए, ताकि आपको हर एक चीज़ हर एक डिटेल का पता चल जाए। उससे पहले एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं कि अगर आपने अब तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर दीजिए, bell icon को प्रेस कर दीजिए, ताकि जब भी हम लोग वीडियो बनाएं उसका Notification आपको आपके फ़ोन पे मिल जाए। अप्लाई कैसे करना, अप्लाई करने के लिए यहाँ पे क्लिक करके आपको अप्लाई कर देना है। सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे। तो देखते क्या क्या लिखा गया है Notification में। Notification की दोस्तों बात करें तो ये मार्केटिंग डिवीजन में रिक्रूटमेंट है, नॉर्दर्न रीजन में, चंडीगढ़, हरियाणा, हिमाचल प्रदेश, जम्मू एंड कश्मीर, दिल्ली, पंजाब, राजस्थान, उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश। इनमें से अगर आप किसी स्टेट से आते हैं, किसी सिटी से आते हैं तो आप बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। वैकेंसीज की बात करें तो अलग-अलग स्टेट के लिए अलग-अलग वैकेंसी है। 500 से ज़्यादा की वैकेंसी होगी जिसके लिए आप अप्लाई कर पाएंगे। दिल्ली में 61 वैकेंसीज हैं और यहाँ पे जो है वो टेक्नीशियन अप्रेंटिस की रिक्रूटमेंट है और इसके अलावा जो है वो अकाउंटेंट वाले भी एलिजिबल हैं। हरियाणा में रिक्रूटमेंट है। हर एक स्टेट में अलग-अलग वैकेंसीज है जिनके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आप खुद आके देख लीजिएगा आपको किसके लिए आवेदन करना है और किस पोस्ट के लिए कितनी वैकेंसीज हैं। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो अगर आप जो है वो टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए अप्लाई करने वाले हैं तो 3 साल का अगर आपने रेगुलर फुल टाइम डिप्लोमा कर रखा है 50% मार्क्स के साथ किसी भी रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। ब्रांचेस सुन लीजिए, मैकेनिकल वाले एलिजिबल हैं, इलेक्ट्रिकल वाले एलिजिबल हैं, इंस्ट्रूमेंटेशन वाले एलिजिबल हैं, सिविल वाले, इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स वाले और इलेक्ट्रॉनिक्स वाले, ये लोग एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं 50% मार्क्स के साथ। अगर आपने जो है वो कॉरस्पॉन्डेंस एजुकेशन ले रखी है तो आप एलिजिबल नहीं है, फुल टाइम कॉलेज में जाके स्टडी कंप्लीट करी है तो ही आप अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बात करें आईटीआई वालों के लिए ट्रेड अप्रेंटिस, जिसमें कि अगर आपने आईटीआई कर रखी है फिटर में, इलेक्ट्रीशियन में, इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में, इंस्ट्रूमेंट मैकेनिक में, मैकेनिस्ट में, आप एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं ट्रेड अप्रेंटिस के लिए। इसके अलावा ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंटेंट के लिए अगर आपने सिंपल ग्रेजुएशन कर रखी है 50% मार्क्स के साथ, आप एलिजिबल है, अप्लाई कर सकते हैं।
45% मार्क्स भी चल जाएंगे अगर आप एस सी, एस टी या फिजिकली हैंडीकैप हैं। इसके अलावा trade apprentice data entry operator के लिए फ्रेशर भी अब आप आवेदन कर सकते हैं, जिसमें कि आपने ट्वेल्थ पास करी हुई है, नॉन ग्रेजुएट बिल्कुल एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा एक सर्टिफिकेट होल्डर की रिक्रूटमेंट है, अगर डाटा एंट्री ऑपरेटर का आपने डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर का सर्टिफिकेट ले रखा है तो आप उसमें जो है वो एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पे उसकी जानकारी पूरी दी गई है। इसके अलावा दोस्तों अगर आपको आपकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन कंप्लीट करे हुए तीन साल से ज़्यादा का टाइम हो चुका है तो आप बिल्कुल भी एलिजिबल नहीं हैं। इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक आपकी एजुकेशन कंप्लीट हुए तीन साल नहीं होने चाहिए तो ही आप अप्लाई जो है वो कर पाएंगे। अठारह से लेकर चौबीस साल तक एज का क्राइटेरिया रखा गया है। आपकी एज अठारह से कम और चौबीस साल से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए इकतीस बारह दो हज़ार इक्कीस तक, और अगर आपकी एज जो है इसी के बीच में है तो आप एलिजिबल अप्लाई कर सकते हैं। बाकी age relaxation as per government rule मिलेगी जैसा कि पहले मिलती आई है। बात करें पीरियड ऑफ अप्रेंटिसशिप की तो सभी डिसिप्लिन के लिए बारह मंथ का रखा गया है। सिर्फ डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए और data entry operator skilled certificate holder के लिए 15 मंथ का ट्रेनिंग पीरियड रखा गया है, जिसके दौरान आपको अच्छा खासा स्टाइपेंड भी उनकी तरफ से जो है वो दिया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो हर एक ट्रेड के लिए अलग-अलग जो है वो सब्जेक्ट हैं, बाकी लगभग जो सब्जेक्ट हैं वो सेम ही हैं, एक दो में जो है वो डिफरेंसेस हो सकते हैं। बात करें रिटन टेस्ट की तो 90 मिनट का आपको टाइम मिलेगा, 100 क्वेश्चंस होंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन जो कि इंग्लिश और हिंदी लैंग्वेज में होंगे, और आपको जो है वहाँ पे ये एग्ज़ाम जो है वो क्लियर करना पड़ेगा और इसमें किसी भी तरह की नेगेटिव मार्किंग नहीं होने वाली है। इसके अलावा दोस्तों बात करें कि आपको अप्लाई कैसे करना है, शुरुआत में जहाँ पे मैंने बोला था वहीं पे क्लिक करके अप्लाई करना है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वहाँ पे सारी जानकारी रीड करके आप अप्लाई कर पाएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने रजिस्ट्रेशन नहीं करा हुआ तो आपको रजिस्ट्रेशन करना बहुत ज़रूरी है। आप जो हैं वो बोर्ड के पोर्टल पे जाके रजिस्टर कर सकते हैं। बाकी पूरी जानकारी जो है वो लिंक के साथ सारे इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको हमारी वेबसाइट पर मिल जाएंगे। वेबसाइट का लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, वहाँ पे आप जाके एलिजिबल हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इंपॉर्टेंट डेट्स की बात करें तो 17 से आवेदन शुरू हैं, 31 जनवरी 2022 तक चलेंगे। इसी के बीच में आपको अप्लाई करना है और जो एडमिट कार्ड होगा वो 2 फरवरी 2022 को जो है आपको डाउनलोड करना पड़ेगा और रिटन टेस्ट जो है वो 6 फरवरी 2022 को होने वाला है। रिटन टेस्ट जो है वो चंडीगढ़, जयपुर, लखनऊ और न्यू दिल्ली में कंडक्ट किए जाएंगे। इनमें चेंजेस भी हो सकते हैं, उसकी जानकारी आपको आपकी ईमेल पे दे दी जाएगी या इनकी वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगी। तो ये सारी जानकारी दोस्तों दी गई है IOCL की ऑफिशियल वेबसाइट पर, आप चाहें तो वहां पे जाके भी इस Notification को रीड कर सकते हैं। बाकी इंपॉर्टेंट लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे, टाइटल के ऊपर क्लिक कीजिए, डिस्क्रिप्शन बॉक्स खुलेगा, सारी जानकारी रीड करिए हमारी वेबसाइट पर जाकर, आप इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। तो ये था दोस्तों आज की इस वीडियो में। Thank you very much इस वीडियो को देखने के लिए। मिलेंगे ऐसी किसी नई Job Update के साथ दोबारा से, तब तक आप अपना ख्याल रखिए।